नमस्कार, आज बहुत ही खास दिन है और आज इस खास दिन पर आपके लिए एक बहुत ही विशेष आपको जानकारी मिलने वाली है। आप इस पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा और समझिएगा कि आज मैं आपके साथ जो भी कंटेंट लेकर आया हूँ that is really very important for your exam. तो मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जैसे आज 22 मई है, हम सभी जानते हैं, और 22 मई को international day of biological diversity अर्थात विश्व स्तर पर जैव विविधता दिवस के रूप में 22 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि इस बार जो 22 मई है, इस बार 22 मई का जो ये डे है, इसका थीम रखा गया है our solutions are in nature, यानी जो हमारे जो भी सॉल्यूशन हैं वो हमारी प्रकृति में शामिल हैं। तो परीक्षा की दृष्टि से आप याद रखिएगा कि जैव विविधता दिवस ये बाईस बाईस मई को सेलिब्रेट करते हैं और इस बार का जो थीम है 2020 का, ये थीम है our solutions are in nature. तो ये खास बात थी, आप इसे ध्यान रखेंगे। और अब इसके बारे में आगे मैं आपसे डिटेल में बात करने वाला हूँ। और आज का ये जो पीडीएफ है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, तो आप बिना समय गंवाए टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहाँ पर पीडीएफ को प्राप्त कीजिएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए सीधा सा रास्ता है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं नीचे, वहाँ पर आपको जोवियल लाइफ का जो टेलीग्राम का लिंक है वो मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए, आप सीधा टेलीग्राम पर पहुंचकर इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त मेरे पास आज एक ऐसी इंटरनेशनल टाइप की पीडीएफ है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बेहद खास चीज़ें हैं उसमें, मैं सीधा वहां पर शेयर कर दूंगा, तो आप वहां पर जाकर उसको देख सकते हैं। और मैं आपसे चाहूँगा कि आप वीडियो को लाइक कीजिए, because your likes motivate us to upload such a great content. अब यहाँ पर मैं आपसे बात करूँगा कि अगर 22 मई आज है तो 22 यानी 22 और कौन सी ऐसी डेट होती हैं, मतलब अलग-अलग महीने हो सकते हैं लेकिन 22 को और कौन से डे सेलिब्रेट होते हैं। तो आप ध्यान रखिए 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इसी तरह से 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है और इसी तरह से 22 सितंबर को विश्व कार फ्री दिवस मनाया जाता है। तो आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए इन चीज़ों को भी याद रखिएगा। ऐसे तरीके से जब आप पढ़ेंगे तो निश्चित ही आप चीज़ों को कोरिलेट कर लेते हैं और चीज़ों को आप याद रख पाते हैं। तो आप पीडीएफ को ज़रूर प्राप्त कीजिएगा, वहाँ पर आप बाद में भी चीज़ों को पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर आता है जो आपका Biodiversity है उसके बारे में मैं आपसे डिटेल में बात करने वाला हूँ। ये क्या है, कैसा इसका इम्पोर्टेंस है, कैसे इसका नुकसान होता है, क्या इसके प्रकार हैं और कैसे इसका मेजरमेंट किया जाता है। तो इस सभी को मैं अच्छे से डिफाइन करने वाला हूँ। तो आपके सामने यहाँ पर बहुत ही सरल भाषा में लिखा है कि जो जैव विविधता होती है, यह दो शब्दों से मिलकर बनी होती है। एक तो है जैविक और दूसरा है विविधता। यानी जैविक का मतलब होता है बायोलॉजिकल और विविधता मीन्स डाइवर्सिटी। तो जैसा कि नाम लिखा है जैव विविधता, ये दो शब्दों से मिलकर बनता है। द फर्स्ट इज जैविक एंड विविधता, यानी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। तो सीधी सी बात है, अगर हम ये कहें कि जैव विविधता क्या होती है, तो अगर हम इसके जो मतलब है उसको डिफाइन कर दें तो हम समझ जाएंगे ये क्या होता है। तो आप समझिए, जैविक के अंतर्गत आते हैं जीव जंतु वनस्पतियाँ। क्यों? क्योंकि इसमें बायोलॉजिकल नेचर होता है इसका, यानी बायोलॉजिकल प्रोसेस होते हैं, इसमें जीव होता है, जान होती है, ये कह सकते हैं। तो जीव जंतुओं और जो वनस्पतियां होती हैं, इनके बीच जो डिफरेंस होता है, जो विविधता होता है, जो डाइवर्सिटी होती है, उसी को हम कहते हैं जैविक विविधता या जैव विविधता। अब आप इतना समझ गए होंगे। अब बात आती है कि इसका शब्द जो है उसका उपयोग सर्वप्रथम किसने किया था। तो ध्यान रखिए, इस शब्द का सर्वप्रथम उपयोग किया था वाल्टर जे रोजेन ने, और कब किया था? उन्नीस सौ पचासी में किया था। तो आप इसे भी अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो इसके बाद आता है, इसके बाद यहाँ पर देखिए कि जो ये जैविक विविधता है इसका संरक्षण आवश्यक क्यों है, यानी जो Biodiversity है इसका कंजर्वेशन क्यों होना चाहिए, क्यों हमें इसका ख्याल रखना चाहिए कि जो जैविक विविधता है वो संरक्षित बनी रहे, उसका नुकसान ना हो। इसको अच्छे से समझते हैं। देखिए, आपको मैंने बताया कि जैविक विविधता का मतलब होता है विभिन्न प्रकार के जीव और जंतुओं में पाई जाने वाली विभिन्नता। आप जानते हैं कि इस दुनिया में जितने भी जीव जंतु पाए जाते हैं, जितने भी पेड़ पौधे पाए जाते हैं, उन सभी का किसी न किसी तरह से इस इकोसिस्टम में, इस पारिस्थितिक तंत्र में, या फिर कहें इस पृथ्वी पर सभी में योगदान होता है। आप किसी भी चीज़ को ले लीजिए, अगर आप मच्छर की बात करें ना, तो मच्छर का भी अपना इस प्रकृति में एक इम्पोर्टेंस है, इस इकोसिस्टम में अपना एक इम्पोर्टेंस है। अगर आप किसी भी पेड़ की, किसी भी जो घास होती है, जो भी चीज़ है, सभी का अपना अपना इम्पोर्टेंस होता है। तो इसी इम्पोर्टेंस के होने की वजह से हमारी दुनिया चल पाती है, क्योंकि सभी चीज़ें एक दूसरे का सहयोग करती हैं। और आप ध्यान रखिए कि जो ये जो जैविक विविधता है, ये जब पारिस्थितिक तंत्र यानी इकोसिस्टम को बैलेंस बना के चलती है, और यही जो इकोसिस्टम होता है, इसी इकोसिस्टम की वजह से जो मानव सभ्यता है उसका विकास होता है, या फिर पारिस्थितिक तंत्र की वजह से मानव का उत्थान होता है। कैसे कह सकते हैं? अगर हम थोड़ा सा सोचें, आप सोचिए, हमें हमारे जो इकोसिस्टम है उसके माध्यम से हमें भोजन, कपड़ा, औषधियाँ, जो औषधियाँ होती हैं, ईंधन, ये सब चीज़ें मिलती हैं। अगर हम अपने जीवन की बात करें तो हमें अपने जीवन में जो भी चीज़ें हैं जीवन को चलाने के लिए, वो हमें कहाँ से मिलती हैं? हमारे इकोसिस्टम से मिलती हैं। तो सीधी सी बात है, अगर जैविक डाइवर्सिटी रहेगी तो इकोसिस्टम का डेवलपमेंट यानी पारिस्थितिक तंत्र का डेवलपमेंट होगा, और अगर पारिस्थितिक तंत्र का बैलेंस रहेगा तो ह्यूमन यानी मानव का उत्थान होता रहेगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि क्यों जैविक विविधता का संरक्षण करना आवश्यक है। अब बात आती है कि जो ये Biodiversity है इसका नुकसान कैसे होता है। तो आप ध्यान रखिए, इसका नुकसान दो दो तरह से होता है, यानी प्राकृतिक कारण भी होते हैं और मानवीय कारण भी होते हैं। प्राकृतिक कारण में जैसे बाढ़, सूखा और भी जो जो भी प्राकृतिक जो घटनाएँ होती हैं उसकी वजह से जो आपका इकोसिस्टम होता है उसमें हानि पहुंचती है। लेकिन ध्यान रखिएगा, जो प्राकृतिक कारण होते हैं वो बहुत ज़्यादा नुकसानदायक नहीं होते हैं इकोसिस्टम के लिए। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को रिकवर कर लेते हैं। प्रॉब्लम जब क्रिएट होती है जब ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से ज़्यादा नुकसान होता रहता है और इकोसिस्टम अपने आप को कवर नहीं कर पाता है। तो मैंने यहाँ पर सरल भाषा में समझाने के लिए लिखा हुआ है, जैव विविधता के नुकसान दो तरह से होते हैं, एक तो नेचुरल होता है, एक होता है मानवीय क्रियाकलाप के द्वारा। तो जो प्राकृतिक तरीके होते हैं, जो प्राकृतिक नुकसान होते हैं, उसमें चीज़ें अपने आप ठीक होती रहती है क्योंकि नेचर अपने आप को रिकवर भी करती है। लेकिन जब मानवीय क्रियाकलाप ह्यूमन एक्टिविटी से ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो उसकी अति होने से भरपाई नहीं हो पाती है और Biodiversity का नुकसान होता चला जाता है। अब यहाँ पर देखिए, प्राकृतिक जो आवास विनाश होते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा जो जंगल होते हैं, फैक्ट्री को इस्टेब्लिश करने के लिए, कॉलोनी को इस्टेब्लिश करने के लिए पूरे जंगल के जंगल काट दिए जाते हैं। तो ये जो जंगल होते हैं इसमें जो प्राकृतिक जो पक्षी होते हैं, पक्षियों का आवास होता है, जानवरों का आवास होता है। तो जब उनके आवास का विनाश कर दिया जाएगा तो वहाँ पर इकोसिस्टम में प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो जाती है। एनवायरमेंटल पोल्यूशन की वजह से भी जो भी वनस्पतियाँ होती हैं, जो जीव जंतु होती हैं, उनका नुकसान होता है, उसकी वजह से भी इकोसिस्टम का नुकसान होता है। और इस तरह से और भी चीज़ें कंटिन्यूस इकोसिस्टम को नुकसान पहुंचाती रहती हैं। इसी के साथ आप देखिए, जो विदेशी मूल के जो पौधे होते हैं, कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनका अपने इस एरिया में या कहा जाए भारतीय जो अपना रीजन है, जो यहाँ पर यहाँ का जो एनवायरनमेंट सिस्टम है, उसमें कुछ विदेशी जो मूल के पौधे हैं उनका काम नहीं है, उनका अपनी जगह पर काम होगा। लेकिन जब वो यहाँ पर आ जाते हैं तो क्या होता है, तो हमारे यहाँ के जो वन्यजीव होते हैं या फिर जो यहाँ की वनस्पति है, उन दोनों पर विनाश, उन दोनों पर विपरीत प्रभाव पड़ता है और वन्य जीवों को शिकार करने से भी प्रभाव पड़ता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से जो Biodiversity है वो लगातार उसको क्षति पहुंचता जाता है और हमारा जो इकोसिस्टम होता है उसमें प्रॉब्लम्स होती जाती हैं और कहीं ना कहीं मानव को समस्या भी होती है, लेकिन हमको ये सीधे स्तर से नज़र नहीं आता है। अब यहाँ पर बात आती है कि जो हमारा Biodiversity है उसका हम संरक्षण कैसे कर सकते हैं। तो उसका संरक्षण यहाँ पर देखिए दो तरीके से है। एक तो होता है यथा संरक्षण, जिसे हम बोलते हैं इन सिचुए यानी स्वस्थाने। आपने देखा होगा कि राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र और आरक्षित वन का डेवलप किया जाता है। तो आपने देखा होगा यहाँ पर क्या होता है कि जो भी प्रजाति होती हैं, वनस्पतियाँ होती हैं या फिर जीव जंतु होते हैं, उनके प्राकृतिक आवास में मानव द्वारा निर्मित परितंत्र में उनका संरक्षण किया जाता है। आप कई बार राष्ट्रीय उद्यान घूमने भी जाते हैं, जो अभ्यारण्य होते हैं वहाँ भी घूमने जाते हैं, तो वहाँ पर एक तरीका होता है जिसमें प्राकृतिक आवास में मानव के द्वारा एक सिस्टम ऐसा बना दिया जाता है कि वहाँ पर जीव जंतु आराम से रह सकें। तो ये तो हो गया यथा संरक्षण। इसके बाद आता है दूसरा वही संरक्षण, अर्थात इसे बोलते हैं एक्स सिचुए यानी बाह्य स्थाने। इसमें क्या होता है, इस विधि के अंतर्गत प्रजातियों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास के बाहर, जैसे आपने चिड़ियाघरों को देखा होगा, वनस्पति उद्यान को देखा होगा, तो इन तरीकों के माध्यम से या जीन बैंक के माध्यम से, यानी जो उनका नेचुरल सराउंडिंग है उससे बाहर उनका संरक्षण किया जाता है। तो यहाँ पर बहुत ही आसान है, जैसे ही इनके नाम हैं वैसे ही इनके काम हैं। यथा संरक्षण इन सिचुए मतलब उसके खुद के यानी प्राकृतिक आवास में, और जो बहि स्थल संरक्षण एक्स सिचुए मतलब उसके बाहर यानी जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उससे बाहर उसका संरक्षण करना। और इसके बाद आता है जैव विविधता के प्रकार। मैं आपको बोला कि जो जीव जंतु होते हैं, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु होते हैं, वही सब Biodiversity में आते हैं, वही जैव विविधता कहलाते हैं, क्योंकि उनमें जीव जंतु में विभिन्नता होती है। तो इसके प्रकार बताने हैं। तो प्रकार के अंतर्गत आता है आनुवांशिक जैव विविधता, यानी जो जीन Biodiversity होती है, जेनेटिक होती है। इसमें क्या होता है कि किसी समुदाय के एक ही प्रजाति के जीवों के जीन में होने वाले परिवर्तन से, देखिए अगर हम थोड़ा सा भी प्रयास करें तो जो नाम है नाम से ही समझ सकते हैं, यानी जेनेटिक Biodiversity, इसका मतलब है एक ही प्रजाति के जीवों में जीन में जो परिवर्तन होते हैं उससे बोलते हैं आनुवांशिक जैव विविधता। जैसे मैं आपको बताऊं, यहाँ पर मैंने मान लीजिए एक ही प्रजाति की एक कई सारे यहाँ पर जीव जंतु हैं। अब इन्हीं जीव जंतुओं में जो भी जेनेटिक डिफरेंस होते हैं, जो भी आनुवांशिक डिफरेंस होते हैं, उसे हम बोल देते हैं आनुवांशिक जैव विविधता। अब यहाँ पर एक बात आती है कि यहाँ पर जो जीव जंतु होते हैं, आखिर उनके जीन में डिफरेंस कैसे होता है, अंतर कैसे हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि प्रकृति में लगातार परिवर्तन होते रहते हैं और उन परिवर्तन में जीव जंतु अपने आप को एडेप्ट करने के लिए, अपने आप को समायोजित करने के लिए, अपने आपको अनुकूल करने के लिए उनके जीन में परिवर्तन होता है। तो इस तरह से होती है आनुवांशिक जैव विविधता। इसी तरह से यहाँ पर देखिए कि ये जो एक जाति या और उसकी जो समष्टि में जो कुल आनुवंशिक विविधता होती है उसको जीन पूल कहते हैं। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जीन पूल क्या होता है। जीन पूल होता है यानी एक ही जाति के अंतर्गत जो भी कुल आनुवंशिक विविधता है उसको जीन पूल कहा जाता है। आप इसको भी याद रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर आता है प्रजातीय विविधता। तो ये क्या है? स्पीशीज डाइवर्सिटी। इसके भी नाम से भी आप आसानी से समझ सकते हैं। जैसे लिखा है किसी पारिस्थितिक परितंत्र के जीव जंतुओं के समुदायों की प्रजातियों में विविधता, यानी अलग अलग तरह की प्रजातियां हैं और यानी जैसे मान लीजिए एक ये प्रजाति है और ये प्रजाति है और एक एक ये प्रजाति है, तो इन प्रजातियों में जो अंतर है वो आता है प्रजातीय विविधता। और आप ध्यान रखना जो प्रजाति विविधता होती है वो किसी समुदाय में प्रजाति की विभिन्न किस्मों को बताता है। सीधी सी बात है, एक समुदाय में कितनी प्रजातियां रहती हैं उनमें क्या विविधता होती है वो प्रजातीय विविधता के माध्यम से पता चलता है। और इस तरह से ध्यान रखिए, जब समुदाय में प्रजाति की संख्या क्षेत्र या स्थान के क्षेत्रफल के सापेक्ष बढ़ती है, मतलब अगर किसी समुदाय का क्षेत्र लगातार बढ़ता जाता है तो उसमें जो जीव जंतु होते हैं उनमें जो प्रजातीय विविधता होती है वो क्षेत्रफल के सापेक्ष बढ़ती है। ऐसे कह सकते हैं कि अगर क्षेत्रफल बढ़ेगा तो उसमें जो प्रजातीय विविधता है वो भी बढ़ेगी। इसके बाद आता है सामुदायिक या परितंत्र विविधता। एक समुदाय के जीव जंतुओं और वनस्पतियों, यहाँ पर देखिए सामुदायिक यानी कम्युनिटी और इकोसिस्टम दोनों तरह से शामिल इसमें कर लिया गया, यानी जो कम्युनिटी है और जो इकोसिस्टम है दोनों को शामिल किया गया। तो लिखा है कि एक समुदाय के जीव जंतुओं और वनस्पतियों एवं दूसरे समुदाय के जीव जंतुओं वनस्पतियों के बीच में पाई जाने वाली विविधता सामुदायिक विविधता कहलाती है। जैसा नाम लिखा है वैसा ही बहुत ही आसान है, तो आप इन तीनों को याद रखिए। इसके बाद आता है कि जो Biodiversity है, जो जैव विविधता है, उसका मापन कैसे करते हैं। तो इसका मापन तीन तरीके से होता है, अल्फा डाइवर्सिटी और दूसरा बीटा और तीसरा गामा। तो अल्फा डाइवर्सिटी में क्या होता है, किसी एक निश्चित क्षेत्र के समुदाय या परितंत्र की जो जैव विविधता होती है उसको हम बी सॉरी अल्फा डाइवर्सिटी के माध्यम से उसका मेजरमेंट करते हैं। और यह जो यह जो मतलब डिफरेंस होता है यह किसी एक समुदाय या परितंत्र में प्रजातियों की कुल संख्या को बताती है, यानी एक जो समुदाय या परितंत्र है उसमें कुल कितनी प्रजातियों की संख्या है, अर्थात जो अल्फा डाइवर्सिटी होती है उसके माध्यम से हम प्रजातियों की संख्या का आकलन भी कर पाते हैं। इसके बाद आता है बीटा डाइवर्सिटी यानी बीटा विविधता। तो इसके अंतर्गत पर्यावरणीय प्रवणता के साथ परिवर्तन के बीच प्रजातियों की विविधता की तुलना की जाती है। पर्यावरणीय प्रवणता का मतलब है जो भी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, जो भी डिफरेंसेस हैं, उसमें जब परिवर्तन होता है तो उस परिवर्तन की जो मेजरमेंट होती है वो बीटा विविधता के माध्यम से की जाती है। और यहाँ पर एक पॉइंट और लिखा है कि आवासों या समुदायों की एक प्रवणता के साथ जातियों के विस्थापन होने की दर बीटा विविधता कहलाती है। मैं वही बोला था आपसे कि जब अलग-अलग तरह से जो पर्यावरणीय प्रवणता है उसमें जब परिवर्तन होता है प्रजातियों के बीच, तो उसकी जो तुलना होती है तो वो बीटा विविधता में आती है। यानी विस्थापन होती है, मतलब जो यहाँ से वहाँ होना, जो डिफरेंसेस हो रहे हैं वो आता है बीटा विविधता में। इस तरह से इसके बाद है आपका गामा विविधता। इसका मतलब होता है कि भौगोलिक क्षेत्र या आवासों में प्रजातियों की प्रचुरता को बतलाती है, यानी किसी भौगोलिक क्षेत्र या आवास में कितनी ज़्यादा प्रजातियों की प्रचुरता है, कितनी ज़्यादा प्रजातियां हैं, इसके बारे में बतलाती है। तो आप यहाँ पर जो भी चीज़ें मैंने डिफाइन की हैं इनको ध्यान रखिए। मैं आगे आने वाले वीडियोस में इनसे संबंधित कुछ क्वेश्चन भी क्रिएट करूँगा, तो आप इसे याद रखिएगा, तैयार रहिएगा नेक्स्ट वीडियो के लिए। वहाँ पर इसी से संबंधित कुछ चीज़ें आपको बतलाई जाएंगी।